प्रोग्राम इधास दिगाल दवच चार स्तंबर चार स्तंबर 1855 पारदे महान बजोर्ग दादा भाई नरोजी दा जना मुंबई विचिक प्रमुख पार्सी परिवार विच होया सी दादा भाई नरोजी एक सिख्यक, नियुक्त, पार्सी पुजारी, बुद्धी जीवी, कपाव अपारी, सियासत दान अधेक समाजक नेता सन वो ब्रिटिश संस दे मेंबर बनन वाले पहले एशियन भी सन नरोजी एयो हाउस अते दंचाव एडॉलजी वाचा देनाल इंडियन नाशनल कॉंग्रेस देसं स्थापक पिसन अपनी किताब गरीबी अते अन ब्रिटिश रूल द्वारा नरोजी ने दस्या की पारत दी जाधातर दौलत बरतानिया नु गई सी अठारासो पंजाव विच बी साल दी उमर विच दादभाई नरोजी नू मंबई विच एल्फिंस्टन इंस्टिउट विच प्रोफेसर दे ओधे दी पेशकश किती गई अजेहा ओधा संबालन वाले ओ पहले पारती सन अठारासो पंजाव विच नरोजी मंबई विच गणी तते कुदरती दर्शन दे प्रोफेसर बणी और साल बाद विच नरोजी ने ब्रिटन विच स्थापद कीती पहली पारती कंपनी कामा एंड को विच पाईवाल बननन ले लंडन दी यात्रा कीती यते उसने नेतिक कार्ना दा हवाला दिन दे हो एतन साला दी पाईवाली तो बाद अस्तीफा दे दिता इस तो बाद नरोजी ने 1889 विच अपनी कपाव अपारक कंपनी नरोजी आण कंपनी दी स्थापना कीती बाद विच ओ लंडन दे युनिवरस्टी कॉलेज विच गुजराती दा प्रोफेसर बाण गे 1800 स्थाठ विच नरोजी ने इस्ट इंडिया एस्सोसेशन दी स्थापना विच मदद कीती जोकी इंडिया नाचनल कॉंग्रेस दे गठन तो पहला स्थापत कीती गई संस्था सी जो ब्रिटिश दे सामने पार्ती द्रिश्टी कोन नो अगे रखना चौन दी सी एस्सोसेशन नूगे अंग्रेजा दा बहुत समर्थन मिलिया जिसने ब्रिटिश पार्ले में नूप्रभावित करन विच ओना दी मदद किती नरोजी 1874 विच बढ़ोदा दे प् समू बाद विच इंडियन नाचनल कॉंग्रेज विच चामल हो गये क्योंकि उना दे इको जहे द्रिश्टी कोन अते उदेश संद निरोजी ने 1886 विच दा प्रधान चुनया ब्रिटिश वापस आके अपनी राजनी तेक ली नूजारी रखले नरोजी पहली ब्रिटिश पार्थी संसद मेंबर चुने गई सन मुहम्मद अली जिनाद्वारा संसद दे तौर ते अपने राजनी तक फर्जाम विच्चूजदी सहायता केती गई सी 1906 विच नरोजी नो मुड इंडियन नाचनल कॉंग्रेस दा प्रधान चुनया गया उसनो उस्ते मद्दम विचा सतर कम बस्ती वादी शासन दे कारन पारत तो बरतानिया तक के दौलत दे निकास दे आले दौले कुम्दा सी अर्थ शास्त्र द्वारा अपने पूरे काम दौरान रोजी ने इस साबत करन दी कोशिश किती कि बिटेन असल विच पारत विचो पैसा काड़ रहा सी इस दी व विची योगदान पॉन ले किर्ट अते पुंजी लेंदे हैं पारत ब्रिटिश सिवल प्रशासन अते किता मुखी फोज ले पुगदान करता है पारत देश दे अंदर अते बाहर बढ़े समराजा ले पुगदान करता है देश नो मुक्त वपार ले खोलना इक तरा नाल व जिवें की रेलवेदा स τιुख ता सी पर उसने दलील दिती की रेलवें द्वारा कमाय घये पैसे दा जधाथा रह् ii साफार तो बाहर कट रया गया ते いश यृ ले बल्लो कमाया पैसा पारत दा नई शी से तरह इस सिंचिई म्खान ईस इंडिया कंपनी पारत तो निकले प परजा गुलाम है इस काल ते निर्बर करदा है कि बृतें पारत नू बृतिश द्वारा संचालित संस्थामय देनले किन नाटयार सी जी कर इस संस्थामा पारत नू दे दितियां जानता पारत स्वेश शासन दे योग हो जावेगा आते कमाई हुई आमदन पारत विछी रहेगी नरोजी ने बराबर रोजगार देकारना दे वी अगवाई किती है ते पार्तियां मलो मदम नौक्रियां लेंडे विरुच सी जिसले ओ ओ ओ ओ or qualified सन जदो कि बिटिश नू सारियां उच तंखा वालिया नौकरियां मिलिया सन दादा भाई नरोजी दा मनना सी कि ड्रेन नू रोकर ले पारत नू देओगा नू विकसित करन दी लोड है ताँ जो देश दे अंदर मालिया रख्या जा सके दादा भाई नरोजी कराची पाकस्तान विझ दादा भाई नरोजी रोड लंडन विझ जे नरोजी स्ट्रीट आते दिली विझ नरोजी नगर अधारा पंजाब टुडे अजवना नुँ सच्डा पेश करता है एतहास तो जोड़ी जरूरी चानकारी ले जोड़ी रोह साधी चानमे दिना आत साजिकार